Prime factorization method के द्वारा LCM of 6 and 1 5 कैसे पता करें, अभी हम सीखेंगे। मैं हूं Surendra khilery. अन्य video देखने के लिए दोस्तों चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें, इस नाम को YouTube पर सर्च करें। बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पर आपको अपने प्राइम नंबर याद करने पड़ेंगे। 2 3 5 7 1 से लेकर 10 तक के प्राइम नंबर। देखिए 6 में मैं अपना इस 2 का डिवाइड करता हूँ तो कितना 3 टाइम हो जाता है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं। देखिए 3 में 3 का डिवाइड किया कितना 1 टाइम हो गया, यानी 6 के फैक्टर क्या आ गया देखो आपका 2 मल्टीप्लाई 3 आ गया। अब देखिए इसके भी मैं फैक्टर करूँगा तो इसमें 2 का डिवाइड नहीं हो रहा है लेकिन 3 का डिवाइड हो रहा है कितना 5 टाइम। 5 में 5 का डिवाइड किया कितना 1 टाइम। तो यहाँ पे 1 5 के देखो फैक्टर क्या आ गए आपके 3 मल्टीप्लाई 5 आ गए। हमें यहाँ पे दोस्तों किसकी बात करनी है, अपने LCM की बात करनी है। तो सिंपल है, आप ध्यान से देखिए दोस्तों इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, यानी ऐसा फैक्टर जो कि यहाँ भी है यहाँ भी है। आपको क्या मिला दोस्तों 3। उसके बाद पीछे बचे फैक्टर 2 है, यहाँ पे कौन है 5 है। इनका मल्टीप्लाई किया कितना आ गया दोस्तों आपका 30। तो LCM कितना निकल गया 30। इसी के साथ देखिए HCF भी मैं आपको बता देता हूँ, इसका फुल फॉर्म याद करो क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। बस आप कॉमन फैक्टर को देखो, यानी ऐसा फैक्टर जो कि इसका भी है इसका भी है, कौन है देखो 3 यहाँ भी है यहाँ भी है। तो HCF कितना निकल गया आपका 3, LCM कितना निकल गया 30। तो इस तरह से है जो हमने अपना ये question सोल्व किया। Surendra khilery YouTube पर सर्च करें। Thank you.